तो दोस्तों CAMS के स्टॉक में आज हमको देखिए करीब करीब सवा दो प्रतिशत की गिरावट देखने को मिल रही है और ये जो गिरावट है लगातार हमको देखने को मिल रही है। अपने ऊपरी स्तरों से अराउंड 25% ये स्टॉक करेक्ट हो चुका है। लेकिन इस गिरावट के पीछे का दोस्तों एक्चुअल कारण मैं आपको कल के वीडियो में बता चुका हूं। आज दोस्तों उस कारण का, उस रीजन का कंफर्मेशन हमको मिलता हुआ देखने को मिला है। और ये रीजन जो था दोस्तों, आई थिंक सबसे पहले मैंने ही आपके साथ शेयर किया था और इसका कंफर्मेशन आज मैं आपको देना चाहूँगा। एक बार रीज़न क्या है वो फिर से बता देता हूँ, जो यहाँ पर नहीं जानते एक बार उसको रिपीट करने के लिए कि कल के दिन हमको यहाँ पर CAMS की जो लिस्टिंग थी उसका एक साल पूरा होता हुआ देखने को मिला। और जैसा कि कल मैंने आपको बोला था, एज पर सेबी के जो गाइडलाइंस है, जो नियम है, यहाँ पर जितने भी इंसाइडर्स हैं, डीआईआईज हैं, उनका यहाँ पर लॉक इन पीरियड रहता है एक साल का, एक साल से लेकर तीन साल तक का ये डिपेंड करता है। तो जिसका भी कल यहाँ पर एक साल का लॉक इन पीरियड कंप्लीट हुआ है वो हमको प्रॉफिट बुकिंग करता हुआ देखने को मिल सकता है। ये मैंने आपको बताया था, मतलब जो भी प्री इशू कैपिटल है जो होल्ड करके रखते हैं वो हमको प्रॉफिट बुक करता हुआ देखने को मिल सकता है। ये मैंने आपको कल बताया था। और यहाँ पर मैं आज आपको कंफर्मेशन देना चाहूँगा दोस्तों, आज ही की अपडेट है, आप देख सकते हैं थर्टी ऑफ सितंबर की IIFL private equity hits big returns with 50 million dollar CAMS exit. तो आईआईएफएल प्राइवेट इक्विटी ने यहाँ पर दोस्तों CAMS से कंप्लीटली एग्जिट कर लिया है। यहाँ पर एक साल जो इनका लॉक इन था वो कंप्लीट हो चुका है। आईआईएफएल प्राइवेट इक्विटी मैं आपको दिखाना चाहूंगा, देखिए इन्वेस्टर्स में गए हम, शेयर होल्डर्स में, डीआईआईज में, IIFL India private equity fund जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ से अपना पूरा एग्जिट ले चुके हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं अपडेट आपको लेटेस्ट में दे रहा हूँ, ठीक है। करीब 353 करोड़ का इनका इन्वेस्टमेंट था, तो ये निकाल के अपना यहाँ पर एग्जिट ले चुके हैं। तो डेफिनेटली दोस्तों ये जो हैं you know investment firms हैं, तो इनको एक साल में अगर 130, देखिए एक साल में देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा 130% के रिटर्न हमको यहाँ पर देखने को मिले हैं CAMS की तरफ से। तो बहुत ही अच्छे रिटर्न है दोस्तों। पैसा यहाँ पर ऑलमोस्ट सौ मतलब हंड्रेड मतलब हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा हो चुका है, मतलब कि आप कह सकते हैं कि पैसा डबल से भी ज़्यादा हो चुका है। तो डेफिनेटली ये जितने भी इन्वेस्टमेंट फर्म्स हैं अपना पैसा तो निकालेंगे ना, हमारे जैसे या फिर प्रमोटर्स तो है नहीं है कि अपना लॉन्ग टर्म तक बिजनेस में यहाँ पर रहने वाले हैं, टिकने वाले हैं। ये अपना पैसा निकाल के कहीं और अच्छे you know startups में लगाएंगे, कहीं और लगाएंगे तो इनको ज़्यादा मुनाफा होगा। तो ये तो निकलते ही रहते हैं। देखिए मार्केट में ये चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, ऐसा नहीं है कि हर कोई यहाँ पर पाँच दस साल के लिए आया है। कई यहाँ पर डी आई आईज हैं जो कि अपना पैसा निकाल के, क्योंकि उनको जो you know जो उनके कस्टमर्स हैं उनके लिए यहाँ पर प्रॉफिट भी उनको देना है भैया। प्रॉफिट कस्टमर्स ने पैसा लगाया तो ऐसा तो नहीं है ना कस्टमर्स ने हमेशा के लिए लगाया, कोई रिडीम भी करेगा तो उनको प्रॉफिट भी देना है। तो ये सारी चीज़ें होती है मार्केट में। तो अगर एक साल में इतना पैसा बना है तो हमको ये दूसरे जो डी आई आईज हैं या फिर जो भी हैं जो शॉर्ट टर्म के लिए आते हैं वो पैसा अपना बना के निकल गए। हो सकता है और भी कोई यहाँ पर निकल जाए, लेकिन एज ए इन्वेस्टर हमको क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए मैंने जैसा कल भी आपको बोला था, CAMS के पास एक स्ट्रॉन्ग ये दोस्तों यहाँ पर मोट है, कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है, 70% का मार्केट शेयर है, इंडिया का लार्जेस्ट रजिस्ट्रार और ट्रांसफर एजेंट है, तो ये इसके पास मोट है। साथ ही में एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा इस चीज़ पर डिस्कस करने से पहले, CAMS का अगर आप देखें तो स्टॉक का पी दोस्तों अराउंड 80 या 90 के आसपास जा चुका था और अब यहाँ से हमको स्टॉक में करेक्शन देखने को मिल रही है। अगर मैं इसका आपको चार्ट दिखाऊं पी का, तो आप देखिए इसका पी जो टॉप किया था वो अराउंड 80 का किया था और अगर आप पी अब देखेंगे तो अराउंड 57 का चल रहा है। मतलब कि इस पी के आसपास देखिए आप यहाँ पर हिस्टोरिकल पी है जो पहले भी इस पी पे आके नीचे जा चुका है, फिर यहाँ से ब्रेकआउट दिया। तो एक अगर पी का हम देखें यहाँ पर कंपैरिजन करें तो मुझे लगता है दोस्तों अब ये पी अपने एक बाइंग जोन में आ चुका है। पी अब इसका जो है करेक्ट हो चुका है और यहाँ से बाइंग डेफिनेटली की जा सकती है लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि इसका जो हाई था वो ऑलमोस्ट 80 का था। अगर आप इसका ये देखेंगे दोस्तों यहाँ पर ईपीएस तो कंपनी की अर्निंग्स लगातार बढ़ रही है, ठीक है, लेकिन पी यहाँ पर थोड़ा सा करेक्ट होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो अगेन यहाँ पर मौका बन रहा है, जिसने भी यहाँ पर रैली मिस की थी CAMS की, वो अगेन यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकता है। तो ये होगी पहली बात। दूसरी बिजनेस मॉडल, जहाँ पर मैंने आपको बताया स्ट्रॉन्ग मोट है कंपनी के पास, जो इनका टेक्नोलॉजी है बहुत ही शानदार है और लार्जेस्ट इंडिया का largest registrar and transfer agent है विद 70% मार्केट शेयर। दूसरा यहाँ पर बड़ा प्लेयर है कार्वी, जो कि लिस्टेड नहीं है दोस्तों, यहाँ पर अराउंड 28% या 38 30% के आसपास आप मान सकते हैं। बाकी 1-2% जो है सुंदरम और फ्रैंकलिन के पास भी है। तो यहाँ पर कोई टक्कर देने वाला इसको है नहीं। और सब जो जो इसके क्लाइंट्स हैं दोस्तों Mutual फंड्स के, वो उनके साथ लॉन्ग स्टैंडिंग रिलेशनशिप रिलेशनशिप है इनकी, अराउंड कई सालों से इनकी रिलेशनशिप यहाँ पर हमको Mutual fund से जो क्लाइंट्स हैं इनके साथ देखने को मिलती है। लेवरेज डोमेन एक्सपर्टीज इनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर है, पैन इंडिया फिजिकल नेटवर्क है, ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है, मार्केट शेयर होल्डर्स इनके साथ जुड़े हुए हैं और 27 साल का इनको एक्सपीरियंस है, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया। तो sticky kind of business model है, यहाँ पर इसको रिप्लेस करना, मतलब इसको यहाँ पर देखिए, हालांकि ये भी एक टेक्नोलॉजी ड्रिवन दोस्तों प्लेटफॉर्म है, डेफिनेटली यहाँ पर हो सकता है फ्यूचर में डिसरप्शन आ जाए, लेकिन फ्यूचर में दोस्तों क्या होगा उसके बारे में हमको नहीं पता। लेकिन आज के हिसाब से देखें तो ये बिजनेस दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त है और इसको रिप्लेस करना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया Mutual fund के जो क्लाइंट्स हैं उनके साथ लॉन्ग स्टैंडिंग रिलेशनशिप है इनका, और यहाँ पर ज़बरदस्त ये उनको क्वालिटी सर्विस ऑलरेडी कई सालों से प्रोवाइड करते आ रहे हैं। तो यहाँ पर स्विच करना थोड़ा सा मुश्किल होता हुआ नजर आएगा, क्योंकि ऑलरेडी एक डेटाबेस बन चुका है और डेफिनेटली यहाँ पर नेटवर्क इफेक्ट भी दोस्तों काफ़ी अच्छा काम करता है, क्योंकि इनके पास ऑलरेडी कस्टमर्स का बहुत ज़्यादा डेटा है। तो यहाँ पर एक तरह से इनको you know platform एक नेटवर्क इफेक्ट का यहाँ पर काम करता हुआ देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ प्लेटफॉर्म बिजनेस है तो यहाँ पर इनका एसेट लाइट मॉडल है, तो यहाँ पर कॉस्ट भी इनको यहाँ पर कम पड़ती होगी। अगर दूसरा कोई यहाँ पर एंट्री लेना चाहेगा तो उसको थोड़ा सा पहले तो जेस्टेशन पीरियड होगा, फिर उसके साथ उसको कॉस्ट भी थोड़ा सा यहाँ पर ज़्यादा रखना पड़ेगा अपना शुरू शुरू में। लेकिन इसके साथ अगर Mutual fund के साथ इनकी अगर रिलेशनशिप है तो ये कॉस्ट में थोड़ा सा बार्गेन कर सकते हैं। इसलिए मुझे लगता है कि यहाँ पर CAMS दोस्तों एक इंटैक्ट बिजनेस मॉडल है फ्यूचर के लिए। फ्यूचर में हालांकि कुछ भी हो सकता है क्योंकि फ्यूचर अनसर्टेन है, लेकिन अगर हम बात करें आने वाले समय की तो CAMS आपको अच्छी तरह ग्रो होता हुआ देखने को मिल सकता है। देखिए Mutual fund का मार्केट लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। अगर पिछले 10-15 साल की बात करें तो Mutual fund का एयूएम लगातार आपको बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। तो जितना ज़्यादा एयूएम बढ़ेगा CAMS का बिजनेस भी दोस्तों आपको उतना ज़्यादा ग्रोथ दिखाता रहेगा। इसी प्रकार आप देखिए कंपनी की जो अर्निंग पर शेयर है, अर्निंग्स विजिबिलिटी है, क्लियरली नजर आती है फ्यूचर में भी। और लगातार जैसे मैंने आपको बोला एसेट लाइट मॉडल है, स्केलेबल मॉडल है, अपने कैश फ्लोज को लगातार ये कंपनी री इन्वेस्ट कर रही है। और देखिए रिलेशनशिप जो है इनकी Mutual fund क्लाइंट्स के साथ लॉन्ग स्टैंडिंग रिलेशनशिप है। इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही ज़बरदस्त है इनका, इनके पास कुछ ऐसे प्रोप्राइटरी प्लेटफॉर्म है जिनके थ्रू ये क्वालिटी सर्विसेज अपने कस्टमर्स को प्रोवाइड करा रहे हैं। और एंड टू एंड मतलब अगर कस्टमर ऑनबोर्ड करता है किसी भी Mutual fund में, केवाईसी से लेकर यूनिट खरीदने तक, यूनिट रिडीम करने तक, विड्रॉल तक, अकाउंट में अगर वो स्विच करना चाहता है किसी भी दूसरे स्कीम में, अकाउंट क्लोजर तक, सब यहाँ पर सारी सर्विसेज कंपनी है CAMS प्रोवाइड कराती है। तो अपने आप में दोस्तों गजब का बिजनेस मॉडल हमको ये देखने को मिलता है। अगर मैं आपको एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट दिखाऊं वो है कैश फ्लोज। आप देखिए लगातार कंपनी के कैश फ्लोज हमको ग्रो होते हुए देखने को मिल रहे हैं, मतलब कि कंपनी लगातार कैश जनरेट कर रही है और इस कैश को लगातार अपने बिजनेस में री इन्वेस्ट कर रही है। ये दोस्तों किसी भी बिजनेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है चेक करने का कि कंपनी यहाँ पर अपने आप को स्केल कर रही है या नहीं, क्या वो कैश जनरेट कर रही है कि नहीं अपने बिजनेस से। और ये जो कैश जनरेट कर रही है अपने बिजनेस में फिर से दोस्तों ये री इन्वेस्ट कर रहे हैं। और इसी वजह से आप देखिए इनका जो आरओसी है, मतलब कि जो अपने कैश को, ये जो अपने कैश फ्लोज को लग, अपने बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे हैं, उसकी वजह से जो रिटर्न ये जनरेट कर पा रहे हैं अपनी कैपिटल जो इन्होंने you know लगाई है उस पर 57% के रिटर्न जनरेट करके, जो, जो कि अपने आप में बहुत ही ज़बरदस्त है। रिटर्न ऑन इक्विटी आप देखिए 44% का, तो डेफिनेटली जैसे मैंने आपको बोला यहाँ पर ऑपरेटिंग लीवरेज का इनको काफ़ी फायदा मिलता है, इसी वजह से आपको रिटर्न रेशियोज बहुत बेहतरीन इनके देखने को मिलेंगे। तो अगर हम बात करें बैलेंस शीट की, देखिए बिल्कुल डेट फ्री कंपनी है, रिजर्व्स आपको लगातार बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। प्रॉफिट एंड लॉस में देखिए आपकी सेल्स ग्रोथ बहुत ही ज़बरदस्त सेल्स ग्रोथ है। अगर प्रॉफिट ग्रोथ देखें, प्रॉफिट ग्रोथ बहुत ज़बरदस्त है। और मार्जिन देखिए आप, कंपनी के मार्जिन आपको लगातार एक्सपेंड करते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो ये अपने आप में दोस्तों बहुत ज़बरदस्त कंपनी है, बिजनेस मॉडल है, तो इसका आप मौका मत छोड़िए। इस लेवल पे आप इसको ज़रूर बाय कर सकते हैं। अराउंड देखिए 25% करेक्शन पे हमको मिल रहा है और पी भी आप दोस्तों इसका कम हो चुका है। तो जिस प्रकार की ग्रोथ है मुझे लगता है कि 50 का पी यहाँ पर इसके लिए अब यहाँ पर थोड़े से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बेहतर होता हुआ नजर आ रहा है। इस लेवल पे डेफिनेटली नहीं था, मैंने आपको यहाँ पर वीडियो में बताया था, पहले भी बनाया कई बार। जब ये जो रनअप हो रहा था मैंने बोला था अभी बाय मत कीजिए, मौका जरूर मिलेगा। अब मौका मिल रहा है तो यहाँ पर बाय कीजिए। हो सकता है ये करीब आपको 2850 तक आता हुआ देखने को मिल जाए, तो वहाँ पर और ऐड आप कर सकते हैं। तो इस कंपनी के साथ दोस्तों बने रहिए, हो सकता है और भी बिकवाली हो, तो बिकवाली होगी, कोई बेचेगा तो डेफिनेटली यहाँ पर बड़े अच्छे हाथ जो हैं, स्ट्रॉन्ग हैंड्स जो हैं, क्वालिटी हैंड जो हैं, वो इस माल को खरीदेंगे अभी। तो आप भी खरीदिए, लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कीजिए और चैन की नींद सो जाइए। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then take care और बाय बाय। दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा, क्योंकि इसी प्रकार की latest information with facts and figure आपके साथ में शेयर करता हूं। कोई भी हवा हवा में बातें हम नहीं करते। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो।